नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम lucent history का। तो ये है कंपनी के अधीन governor general, बंगाल के गवर्नर। सबसे पहले बंगाल में गवर्नर लगाए गए थे ना, तो उसमें सबसे पहले नाम आता है रॉबर्ट क्लाइव का, जो 1757 से 1760 तक बंगाल के गवर्नर रहते हैं। उसके बाद दोबारा बनते हैं 1765 से 67 में, बक्सर युद्ध के बाद 1765 से 67 में रॉबर्ट क्लाइव को दोबारा से गवर्नर बनाया जाता है बंगाल का। इसने बंगाल में द्वैत शासन की व्यवस्था की। तो रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था, बंगाल में द्वैत शासन की व्यवस्था की थी। रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल में द्वैत शासन की व्यवस्था की थी, जिसके तहत राजस्व वसूलने, सैनिक संरक्षण एवं विदेशी मामले कंपनी के अधीन थे, जबकि शासन चलाने की जिम्मेदारी नवाब के हाथों में थी। तो बंगाल में द्वैत शासन जो व्यवस्था है किसके द्वारा शुरू की गई, रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। और जिसके तहत क्या होता था कि जो राजस्व वसूलने का अधिकार होता था, सैनिक संरक्षण का और विदेशी मामले कंपनी के अधीन आते थे, और जबकि जो शासन चलाने की जिम्मेदारी थी वो नवाब के हाथों में थी। इसने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को इलाहाबाद की द्वितीय संधि के द्वारा कंपनी के संरक्षण में ले लिया। तो रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था कि शाह आलम द्वितीय जो मुगल सम्राट होते हैं शाह आलम द्वितीय, उनके साथ ही इलाहाबाद की जो द्वितीय संधि के द्वारा क्या करते हैं, कंपनी के संरक्षण में ले लेते हैं इन्हें। मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को इलाहाबाद की संधि, द्वितीय संधि जो है 1765 के द्वारा कंपनी के संरक्षण में ले लिया। रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल से के समस्त जो क्षेत्र हैं उनके दो उपदीवान बनाए थे इन्होंने। रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल के समस्त क्षेत्र के लिए दो उपदीवान को नियुक्त किया था। जैसे बंगाल के लिए इन्होंने मोहम्मद रजा खां को, बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खां को और बिहार के लिए राजा सिताब राय। बंगाल के लिए तो उन्होंने मोहम्मद रजा खां को और बिहार के लिए राजा सिताब राय को नियुक्त किया था। रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था, दो उपदीवान लगाए थे बंगाल के समस्त क्षेत्र के लिए, और इसमें बंगाल के लिए कौन थे, मोहम्मद रजा खां, और बिहार के लिए कौन थे, राजा सिताब राय। बिहार के लिए राजा सिताब राय। governor general जो बंगाल के गवर्नर थे रॉबर्ट क्लाइव। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि वेरेलस्ट आते हैं 1767 से 69 में। वेरेलस्ट आते हैं 1767 से 69 में। जो वेरेलस्ट है इनके टाइम में आंग्ल मैसूर युद्ध होता है पहला, 1767 से 69 में वेरेलस्ट जो थे ये बंगाल के गवर्नर रहते हैं। फिर कार्टियर आते हैं 1769 से 72 में, कार्टियर 1769 से 70।
टू। फिर बनेंगे वॉरेन हेस्टिंग, ये भी पहले बंगाल के गवर्नर बनेंगे सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर तक, 1772 से 74 तक। और यही जो वॉरेन हेस्टिंग है इनको बाद में बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाएगा। पहले ये सिंपल गवार जो है गवर्नर होते हैं बंगाल के, पहले क्या होते हैं, सिंपल बंगाल के गवर्नर होते हैं। उसके बाद इन्हीं को ही क्या किया जाता है, वॉरेन हेस्टिंग को ही बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। तो बंगाल के गवर्नर कब से कब तक रहते हैं, 1772 से 1774 तक। अब देखते हैं हम कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल, कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल की बात हो रही है। तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जो आता है, रेगुलेटिंग एक्ट 1773, इसके अनुसार बंगाल के गवर्नर को अब अंग्रेजी क्षेत्रों का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। अंग्रेजी क्षेत्रों का इनको क्या कहा जाने लगा, गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, जिसका कार्यकाल पाँच वर्षों का निर्धारित किया गया। और जो गवर्नर जनरल है उनका कार्यकाल पाँच वर्षों का निर्धारित किया गया था। मद्रास एवं जो बम्बई के गवर्नर को इसके अधीन कर दिया गया। अब जो बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया था ना, उसके अधीन जो मद्रास और बम्बई के गवर्नर को कर दिया गया था। पहले जो मद्रास के गवर्नर थे, बम्बई के गवर्नर थे और बंगाल के गवर्नर थे, ये एक समान थे, इनके समान अधिकार थे। लेकिन अब क्या किया गया, जो बंगाल का गवर्नर है उसको बंगाल को के गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया गया और मद्रास और बम्बई के जो गवर्नर्स हैं उनको उसके अधीन कर दिया गया, गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। इस प्रकार भारत में कंपनी के अधीन प्रथम गवर्नर जनरल कौन बने, वॉरेन हेस्टिंग ही बनते हैं, जो 1772 से 1774 तक तो क्या है बंगाल के गवर्नर रहे। उसके बाद 1774 से 85 तक, 1774 से 85 तक क्या रहे, वो गवर्नर जनरल रहे। ठीक है, तो इनका टोटल पीरियड तो वैसे 1772 से शुरू होता है 85 तक, 1772 से 1785 तक रहता है। लेकिन उसमें से जो सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर का टाइम है, 1772 से 74 का, तब वो बंगाल के खाली गवर्नर होते हैं और 1774 से लेकर 85 तक ये बंगाल के गवर्नर जनरल बन जाते हैं। आगे बोला गया है कि वॉरेन हेस्टिंग 1750 में कंपनी का एक क्लर्क के रूप में जो है कलकत्ता आया था। जो वॉरेन हेस्टिंग थे ये 1750 में केवल एक कंपनी के क्लर्क के रूप में कलकत्ता आए थे और अपनी कार्यकुशलता के कारण कासिम बाजार का अध्यक्ष बन गए। फिर बाद में क्या बन गए थे, कासिम बाजार के अध्यक्ष बन गए थे और बंगाल का गवर्नर बने फिर, और उसके बाद कंपनी के जो गवर्नर जनरल बन गए। और चीज़ें बताई गई हैं वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पीरियड के बारे में, जब वो बंगाल के गवर्नर जनरल थे, या फिर बोल सकते हैं कि कंपनी के गवर्नर जनरल थे जब वो।
तो वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पीरियड में 1774 से 85 के बीच क्या होता है, इसने राजकीय जो कोषागार था उसको मुर्शिदाबाद से हटाकर कलकत्ता लाया। तो वॉरेन हेस्टिंग ने क्या किया, इन्होंने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कहाँ लाया, कलकत्ता लाया। वॉरेन हेस्टिंग ने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कलकत्ता लाया। 1772 में इसने प्रत्येक जिले में एक फौजदारी और दीवानी अदालतों की स्थापना की। वॉरेन हेस्टिंग ने 1772 में क्या किया, प्रत्येक जिले में एक फौजदारी और एक दीवानी अदालत की स्थापना की। वॉरेन हेस्टिंग ने एक तो राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कहाँ लाया था, कलकत्ता। वॉरेन हेस्टिंग ने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कलकत्ता लाया और 1772 में इसने प्रत्येक जिले में एक फौजदारी और दीवानी अदालत की स्थापना की। 1781 में कलकत्ता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा स्थापित किया गया। वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही 1781 में, वॉरेन हेस्टिंग के समय 1781 में कलकत्ता में मुस्लिम शिक्षा को के विकास के लिए को बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया, प्रथम मदरसा बनाया गया था। पहला मदरसा बनाया गया था कलकत्ता में वॉरेन हेस्टिंग के समय, कब, 1781 में, 1781 में। इसी के समय में 1792 में जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत जो विद्यालय है उसकी स्थापना की थी। ये 1782 है यहाँ पर। तो 1782 में इनके समय में क्या हुआ था, जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी। 1782 में जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी। तो जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना कब की थी, वॉरेन हेस्टिंग के टाइम में। तो वॉरेन हेस्टिंग के टाइम में ही क्या होता है, जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी। तो जोनाथन डंकन के द्वारा बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पीरियड में ही की गई है। तो बनारस विद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई, जोनाथन डंकन के द्वारा और वॉरेन हेस्टिंग के टाइम में। गीता के अंग्रेजी अनुवादक विलियम विल्किंस को हेस्टिंग ने आश्रय प्रदान किया था। तो गीता के जो अंग्रेजी अनुवादक थे, गीता के अंग्रेजी अनुवादक विलियम विल्किंस, विलियम विल्किंस को हेस्टिंग ने आश्रय प्रदान किया था। गीता के अंग्रेजी अनुवादक विलियम विल्किंस को हेस्टिंग ने आश्रय प्रदान किया था। ठीक है, किससे, गीता के जो अंग्रेजी अनुवादक थे, क्या नाम था उनका, विलियम विल्किंस। इन्होंने गीता को अंग्रेजी में अनुवाद किया था उसका, विलियम विल्किंस ने। इनको भी हेस्टिंग ने संरक्षण या आश्रय प्रदान किया था। वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही जो सर विलियम जोन्स थे, उन्होंने 1784 में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल इसकी स्थापना की थी। वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही 1784 में सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब की गई, 1784 में, किसके द्वारा, सर विलियम जोन्स के द्वारा।
सर विलियम जोन्स के द्वारा 1784 में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की गई थी। सर विलियम जोन्स के द्वारा, किसके द्वारा? सर विलियम जोन्स के द्वारा 1784 में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की गई वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही। वॉरेन हेस्टिंग के समय में 1784 में, वॉरेन हेस्टिंग के समय में कब? 1784 में विलियम जोन्स ने क्या किया था? एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी। इसने मुगल सम्राट को मिलने वाली 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन बंद करवा दी थी। वॉरेन हेस्टिंग ने क्या किया, एक और जो इम्पोर्टेंट काम किया गया उनके द्वारा, बड़ा काम किया गया, वो क्या था कि जो मुगल सम्राट को मिलने वाली 26 लाख रुपए की जो वार्षिक पेंशन थी उसको बंद कर दिया था। किसने? वॉरेन हेस्टिंग्स ने। वॉरेन हेस्टिंग्स ने 1774 में, सॉरी, वॉरेन हेस्टिंग ने अपने टाइम पीरियड में 1774 से 85 में जो इम्पोर्टेंट काम किए थे उनमें से एक इम्पोर्टेंट काम क्या था कि उसने मुगल सम्राट को मिलने वाली 26 लाख रुपए की जो वार्षिक पेंशन थी वो बंद करवा दी थी। किसने? वॉरेन हेस्टिंग ने क्या किया था? मुगल सम्राट को मिलने वाली 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन बंद करवा दी थी अपने टाइम पीरियड में। और वॉरेन हेस्टिंग कब से कब से कब तक था? 1774 से 1785 तक। वॉरेन हेस्टिंग का टाइम पीरियड क्या था? 1774 से 1785 तक गवर्नर जनरल के रूप में। उसके बाद है इसी के समय में 1780 में भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट का प्रकाशन जेम्स ऑक्सटन हिक्की के द्वारा किया गया। तो वॉरेन हेस्टिंग के समय में 1780 में भारत का जो पहला समाचार पत्र होता है Bengal gazette, the Bengal gazette, 1780 में इसका प्रकाशन किया गया जेम्स ऑगस्टन हिक्की के द्वारा। वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही 1780 में, 1780 में वॉरेन हेस्टिंग के समय में 1780 में जो भारत का पहला समाचार पत्र होता है द बंगाल गजट का प्रकाशन जेम्स ऑक्सटन हिक्की ने किया था। फिर आगे बोला गया है कि जो वॉरेन हेस्टिंग है इन्हीं के समय में क्या हुआ था, रेगुलेटिंग एक्ट के तहत, वॉरेन हेस्टिंग के समय में रेगुलेटिंग एक्ट के तहत 1774 में कलकत्ता में एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। ठीक है, बोला गया है कि वॉरेन हेस्टिंग के समय में जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था 1773 का, तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कब 1774 में स्थापना की गई, किसकी, जो उच्च न्यायालय था। ठीक है, एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई और इसका अधिकार क्षेत्र कलकत्ता तक था। इसका जो अधिकार क्षेत्र था वो कलकत्ता तक था। कलकत्ता से बाहर का मुकदमा तभी सुना जाता था जब दोनों जो पक्ष हैं वो सहमत हों। कलकत्ता से जो बाहर का मुकदमा था वो तभी सुना जाता था जब दोनों पक्ष सहमत हों। तो इन्होंने कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना की थी। इनके समय में, वॉरेन हेस्टिंग के समय में 1774 में स्थापना हुई थी कलकत्ता में एक उच्च न्यायालय की, और किसके तहत, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत। ठीक है, फिर बोला गया है इसने जो बंगाली एक ब्राह्मण थे। वॉरेन हेस्टिंग ने क्या किया था, एक बंगाली ब्राह्मण थे जिनका नाम था नंद कुमार। इन्होंने वॉरेन हेस्टिंग ने क्या किया था, एक बंगाली ब्राह्मण होते हैं, वॉरेन हेस्टिंग के समय एक बंगाली ब्राह्मण होते हैं जिनका नाम होता है नंद कुमार, उन पर झूठा झूठा आरोप लगाया था और उनको झूठा आरोप लगाया उन पर, और उसके बाद क्या हुआ कि न्यायालय से फांसी की सजा दिलवा दी थी उनको। ठीक है, तो वॉरेन हेस्टिंग ने एक और क्या काम किया था कि जो उनके समय में एक बंगाली ब्राह्मण होते हैं नंद कुमार नाम से, उनको इन्होंने क्या किया था, फांसी की सजा दिलवा दी थी, झूठा आरोप लगाया और फांसी की सजा दिलवा दी। बोला गया है प्रथम जो आंग्ल मराठा युद्ध है, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से बयासी ईस्वी तक। ठीक है, बोला गया है कि प्रथम जो आंग्ल मराठा युद्ध है 1775 से बयासी, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही हुए थे। कौन कौन से युद्ध? प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से 1782 तक, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से 1782 तक, तथा जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध है 1780 से 1784 तक, ये वॉरेन हेस्टिंग के समय में हुए थे। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बाद जो सालबाई की संधि हुई थी सत्रह सौ बयासी में, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बाद जो सालबाई की संधि होती है 1782 ईस्वी में, और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद क्या होती है, मंगलोर की जो संधि होती है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद मंगलोर की संधि होती है 1784 में, और इसके द्वारा ये समाप्त होते हैं। ठीक है, तो वॉरेन हेस्टिंग के समय में एक तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कराया गया था, मतलब हुआ था, आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था किसके टाइम में, वॉरेन हेस्टिंग के टाइम में, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से 82, और ये किससे खत्म होता है, सालबाई की संधि से 1782 में खत्म होता है। और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से 84, ये भी इनके टाइम में ही हुआ था, वॉरेन हेस्टिंग के टाइम में, और ये किससे खत्म होता है, ये मंगलोर की संधि से खत्म होता है 1784 में, जब मंगलोर की संधि होती है उससे खत्म होता है। बोला गया है कि जो वॉरेन हेस्टिंग है इन्हीं के काल में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना हुई। तो बोला गया है कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जो है उसकी स्थापना वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही हुई। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना किसके समय में हुई है, वॉरेन हेस्टिंग के समय में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना हुई है। किसके समय में, वॉरेन हेस्टिंग के समय में। उसके नोट दिया गया है, बोला गया है कि जो पिट्स इंडिया एक्ट है, पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के विरोध में इस्तीफा दिया था इन्होंने, जो वॉरेन हेस्टिंग है इन्होंने क्या किया, पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के विरोध में इन्होंने इस्तीफा देकर और दिया था इन्होंने। जब वॉरेन हेस्टिंग फरवरी सत्रह सौ पचासी में इंग्लैंड पहुंचा, मतलब जब इन्होंने 1784 में जो पिट्स इंडिया एक्ट आया उसके विरोध में इन्होंने अपना एक तरह से इस्तीफा दे दिया। उसके बाद इस्तीफा देने के बाद जब ये वॉरेन हेस्टिंग फरवरी 1785 में इंग्लैंड पहुंचा तो बर्क द्वारा उन पर एक महाभियोग लगाया गया था। ठीक है, एक ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के एक सदस्य होते हैं बर्क, इनके द्वारा क्या है, इन पर वॉरेन हेस्टिंग पर एक महाभियोग लगाया गया, परंतु 1795 में इसे इन आरोपों से मुक्त कर दिया गया था। ठीक है, तो मतलब 10 साल तक इनके ऊपर महाभियोग चला था। देखो 1785 में जब ये इंग्लैंड पहुंचा तो बर्क के द्वारा इन पर महाभियोग लगाया गया, परंतु 1785 में लगाया था, परंतु क्या हुआ 1795 तक ये आरोपों से, जो इन आरोपों से इनको मुक्त कर दिया गया था। नेक्स्ट जो गवर्नर जनरल हुए हैं वो है sir John Macpherson. Sir John Macpherson 1785 से 86, इनका टाइम पीरियड बहुत छोटा है, एक साल का। बोला गया है सर जॉन मैकफरसन, यह एक अस्थायी गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था इनको। ठीक है, जब वॉरेन हेस्टिंग थे गवर्नर जनरल और कॉर्नवालिस जब गवर्नर जनरल बनते हैं, उस बीच का जो टाइम पीरियड था वॉरेन हेस्टिंग से कॉर्नवालिस के गवर्नर जनरल बनने का, मतलब वॉरेन जो वॉरेन हेस्टिंग गवर्नर जनरल है उसके बाद कॉर्नवालिस बनेंगे वैसे मुख्य रूप से गवर्नर जनरल, लेकिन एक इंटरिम पीरियड के लिए जो अस्थायी गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था किसे किया था, जॉन मैकफरसन को। ठीक है, तो कॉर्नवालिस से पहले जो अस्थायी से गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था जॉन मैकफरसन को 1785 से 86 के लिए। उसके बाद आती है लॉर्ड कॉर्नवालिस की बात। लॉर्ड कॉर्नवालिस जो हैं 1786 से 93 तक गवर्नर जनरल रहे हैं। तो 1786 से 93 तक लॉर्ड कॉर्नवालिस गवर्नर जनरल रहे हैं। हालांकि इनका जो दूसरा कार्यकाल है 1805 में शुरू हो गया था, लेकिन इनकी मृत्यु हो जाती है। तो बोला गया है कि जो लॉर्ड कॉर्नवालिस है उनका टाइम पीरियड क्या है, 1786 से 1793, 1786 से 1793। लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग का टाइम पीरियड जो था गवर्नर जनरल के रूप में वो 1774 से 1774 से 1785 तक रहा। और कॉर्नवालिस का जो टाइम पीरियड है वो 1786 में शुरू हुआ है। 85 में वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पीरियड के ख़त्म होने के एक साल बाद 86 में कॉर्नवालिस का टाइम पीरियड शुरू होगा, क्योंकि 85 से 86 तक अस्थायी गवर्नर कौन रहे, सर जॉन मैकफरसन। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में देखते हैं 1786 से लेकर 93 तक, 1793 तक। तो कॉर्नवालिस के समय में जिले के समस्त अधिकार कलेक्टरों के हाथों में दे दिए गए। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में जो जिले के समस्त अधिकार हैं वो कलेक्टरों के हाथों में दे दिए गए। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय जो जिले के समस्त अधिकार हैं किसके हाथों में दे दिए गए, कलेक्टरों के हाथों में दे दिए गए। इसने भारतीय न्यायाधीशों की नियुक्ति सॉरी इसने भारतीय न्यायाधीशों से युक्त जिला फौजदारी अदालतों को समाप्त कर दिया।
उसके स्थान पर इन्होंने चार भ्रमण करने वाली अदालतें बनाई थी, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया, जो भारतीय न्यायाधीशों से युक्त होती थी, मतलब जिसमें भारतीय न्यायाधीश होते थे, वो वाले फौजदारी जो अदालतें थी उनको समाप्त कर दिया और उसके स्थान पर चार इन्होंने भ्रमण करने वाली अदालतें बनाई, जिनमें जो तीन बंगाल के लिए थी और एक बिहार के लिए नियुक्त की गई थी। ये चार भ्रमण करने वाली अदालतें जो थी उनमें से तीन थी जो वो बंगाल के लिए थी, तीन भ्रमण करने वाली अदालतें किसके लिए थी, बंगाल के लिए, और एक जो थी भ्रमण करने वाली अदालत, मतलब जो घूम कर एक स्थान से दूसरे स्थान तक न्याय देती थी लोगों को, वो थी बिहार के लिए, ठीक है। और इन्होंने जो भारतीय न्यायाधीशों से युक्त जिला फौजदारी अदालतें होती थी उनको समाप्त कर दिया था। भारतीय न्यायाधीशों से युक्त जिला फौजदारी अदालतों को लॉर्ड कॉर्नवालिस ने समाप्त कर दिया था और चार भ्रमण करने वाली अदालतें बनाई, तीन बंगाल के लिए, एक बिहार के लिए। आगे देखते हैं कि कॉर्नवालिस ने 1793 में प्रसिद्ध कॉर्नवालिस कोड का निर्माण कराया, जो शक्तियों के पृथक्कीकरण सिद्धांत पर आधारित था। तो 1793 में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया, कब, 1793 में, 1793 में जब तक इनका कार्यकाल मतलब खत्म होता जिस ईयर, उस साल इन्होंने क्या किया, 1786 से 93 तक है ना कार्यकाल, तो 93 में इन्होंने क्या किया, कॉर्नवालिस कोड का निर्माण किया था। कॉर्नवालिस कोड का निर्माण किया था जो किस पे डिपेंड था, शक्तियों के पृथक्कीकरण सिद्धांत पर आधारित था। शक्तियों के पृथक्कीकरण सिद्धांत पर आधारित था क्या, जो कॉर्नवालिस कोड 1793 में लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा जिसका निर्माण किया गया वो शक्तियों के पृथक्कीकरण सिद्धांत पर आधारित था। उसके बाद लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में क्या बताया गया है कि इन्होंने पुलिस कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में पुलिस अधिकार प्राप्त जमींदारों को इस अधिकार से वंचित कर दिया। तो उन्होंने क्या किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, जो पुलिस कर्मचारी थे उनके वेतन में वृद्धि की और साथ ही क्या किया, जो ग्रामीण क्षेत्रों में पुलिस अधिकार दिए जाते थे जमींदारों को, ठीक है, जमींदारों को पुलिस के अधिकार दिए होते थे ग्रामीण क्षेत्रों में, उन अधिकारों को जमींदारों से छीन लिया। मतलब अब जमींदारों को जो पुलिस के जो भी अधिकार मिले थे, जो भी पुलिस का काम करते थे खुद से जमींदार, वो अधिकार उनसे छीन लिए गए और पुलिस कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि कर दी गई। कंपनी के कर्मचारियों के व्यक्तिगत व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया गया। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में जो कंपनी के कर्मचारी थे उनके व्यक्तिगत व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में क्या किया गया था, जो कंपनी के कर्मचारी थे उनके व्यक्तिगत व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। कंपनी के कर्मचारियों के व्यक्तिगत व्यापार पर प्रतिबंध लगाया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में। जिला में पुलिस थाने की स्थापना कर एक दरोगा को इन, इसका इंचार्ज बनाया गया। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में क्या किया गया, जिले में पुलिस थाने की स्थापना कर, मतलब जितने भी जिले होते थे उनमें पुलिस थानों की स्थापना करके एक दरोगा का इसका जो एक दरोगा को नियुक्त किया जाता था उसका इंचार्ज बनाया जाता था, ठीक है। एक पुलिस ऑफिसर को मतलब या दरोगा को उसका इंचार्ज बनाया जाता था पुलिस थाने की स्थापना कर कर एक जिले में, ठीक है।
भारतीयों के लिए सेना में सूबेदार, जमादार, प्रशासनिक सेवा में मुंसिफ, सदर, आमीन या डिप्टी कलेक्टर से ऊँचा पद नहीं दिया जाता था। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में एक और व्यवस्था लागू थी कि भारतीयों के लिए सेना में सूबेदार, जमादार, प्रशासनिक सेवा में मुंसिफ, सदर, आमीन या डिप्टी कलेक्टर से ऊँचा पद इन्हें नहीं दिया जाता था। इसके बाद और क्या किया कॉर्नवालिस ने कि इसने 1793 में जो स्थायी बंदोबस्त की पद्धति लागू की। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया? 1793 में कब? 1793 में स्थायी बंदोबस्त की पद्धति लागू की, जिसके तहत जमींदारों को अब भू राजस्व का लगभग 90 परसेंट जो स्थायी बंदोबस्त है 1793 में जो लगाया गया था, उसके तहत अब क्या हुआ था कि जो भू राजस्व का लगभग 90 परसेंट मतलब 11 में से 10 पार्ट, दस बटा ग्यारह भाग मतलब 11 में से जो 10 पार्ट है 90 परसेंट है कंपनी को, तथा लगभग जो 10 परसेंट है एक बटा ग्यारह मतलब ग्यारह में से एक भाग अपने पास रखना था। तो 1793 में स्थायी बंदोबस्त की पद्धति लागू की गई, जिसके तहत जमींदारों को अब भू राजस्व का 90 परसेंट कंपनी को और लगभग 10 परसेंट अपने पास रखना था। स्थायी बंदोबस्त की जो योजना है वो जॉन शोर ने बनाई थी। अच्छा, इसका मतलब ये भी है कि जैसे स्थायी बंदोबस्त जब लगाया गया था तो जमींदारों को ही हक किए गए थे कि वो भू राजस्व कलेक्ट करेंगे किसानों से। कौन? जमींदार क्या करेंगे? भू राजस्व कलेक्ट करेंगे किससे? किसानों से। अब जितना भी वो राजस्व कलेक्ट करते हैं उसका 90 परसेंट वो जमींदार कंपनी को देंगे और 10 परसेंट क्या अपने पास रखेंगे। और 1793 में ये व्यवस्था शुरू की गई थी। और स्थायी बंदोबस्त की जो योजना है कॉर्नवालिस ने तो इम्प्लीमेंट की है, बनाई किसने थी? जॉन शोर ने बनाई थी। इसने बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस और मद्रास के उत्तरी जिलों में लागू की गई जो ये योजना थी स्थायी बंदोबस्त की। इसको कहाँ कहाँ पर लागू किया गया? बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस एवं मद्रास के उत्तरी जिले। बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस एवं बंगाल के उत्तरी जिलों में लागू की गई थी। इसमें जमींदार भू राजस्व की दर तय करने के लिए स्वतंत्र थे। इसमें जमींदार को क्या किया गया था? भू राजस्व की दर को तय करने के लिए स्वतंत्र रखा गया था। अब जमींदार क्या सोचते थे कि जितना ज़्यादा वो ये टैक्स इकट्ठा करेंगे, भू राजस्व इकट्ठा करेंगे, तो टेन परसेंट मतलब उसका उतना ज़्यादा बनेगा। तो अगर ये ज़्यादा टैक्स इकट्ठा करेंगे तो नाइन्टी परसेंट उनको देना पड़ेगा कंपनी को, और टेन परसेंट जो है इनके लिए था ज़मींदारों के लिए। तो जितना बड़ा भाग इकट्ठा करेंगे उसका टेन परसेंट उतना ज़्यादा बड़ा होगा, जो कि किसको मिल जाएगा? ज़मींदारों को मिल जाएगा। तो इसलिए इनको जो राजस्व की दर है, भू राजस्व की दर, ये तय करने के लिए स्वतंत्र थे। तो जो ये कोशिश करते थे कि और बढ़ाते जाएं भू राजस्व की दर। कॉर्नवालिस को भारत में नागरिक सेवा का जनक माना जाता है। जो कॉर्नवालिस हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस, इनको क्या माना जाता है? नागरिक सेवा का जनक माना जाता है। कॉर्नवालिस को नागरिक सेवा का जनक माना जाता है। इनका टाइम पीरियड कब से कब तक है? 1786 से 1793 तक। 1805 में फिर बनेंगे, लेकिन इनकी मृत्यु हो जाएगी तब।
इसके बाद है sir John Shore. Sir John Shore के बारे में बताया गया है कि इनका टाइम पीरियड है 1793 से 98 1793 से 98 तक सर जॉन शोर का टाइम पीरियड रहता है। सर जॉन शोर का टाइम पीरियड कब तक है? 1793 से 98 1793 तक कॉर्नवालिस थे, तभी 93 में सर जॉन शोर बनते हैं और 98 तक रहते हैं। ठीक है 93 से 98 इन्होंने अहस्तक्षेप की नीति अपनाई थी, इन्होंने अहस्तक्षेप की नीति अपनाई थी। किसने? जॉन शोर ने, सर जॉन शोर ने 1793 से 98 इनका टाइम पीरियड है, इन्होंने अहस्तक्षेप की नीति अपनाई। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट हमारे गवर्नर जनरल हैं वो हैं लॉर्ड वेल्जली। ठीक है, लॉर्ड वेलेजली लॉर्ड वेलेजली के टाइम में भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं। तो लॉर्ड वेलेजली का टाइम पीरियड कब से कब तक है? 1798 से 1805 1798 से 1805 सर जॉन शोर जो थे वो 1793 में उनका टाइम पीरियड शुरू हुआ था 1798 में ख़त्म हो गया था। उसके बाद डायरेक्ट कौन बन गए? लॉर्ड वेल्जली बन गए। तो लॉर्ड वेल्जली का टाइम पीरियड 1798 से शुरू होता है और 1805 तक रहेगा। 1805 तक रहेगा किसका टाइम पीरियड? लॉर्ड वेल्जली का। 1798 से 1805 1798 से 1805 तक लॉर्ड वेल्जली का टाइम पीरियड है 1798 से 1805। तो लॉर्ड वेल्जली ने सहायक संधि की पद्धति शुरू की। लॉर्ड वेल्जली का सबसे इंपॉर्टेंट काम में से एक है कि इन्होंने क्या किया, सहायक संधि की पद्धति शुरू की। भारत में सहायक संधि का प्रयोग वेल्जली से पूर्व फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने किया था। ऐसा नहीं है कि लॉर्ड वेल्जली ही पहले थे जिन्होंने सहायक संधि का यूज़ किया था। इससे पहले सहायक संधि का जो प्रयोग किया था वेल्जली से पूर्व किसने किया था? फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने किया था। किसने? फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने। फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने किससे पहले? लॉर्ड वेल्जली से पहले जो है सहायक संधि पद्धति शुरू की थी। सहायक संधि करने वाले राज्य थे, तो सहायक संधि करने वाले राज्य कौन थे? हैदराबाद। हैदराबाद ने सबसे पहले सहायक संधि के अंडर 1798 में इसको लाया गया था। 1798 में हैदराबाद 1798, हैदराबाद 1798, हैदराबाद जो था 1798 में सहायक संधि करने वाला जो राज्य था पहला। फिर मैसूर 1799, मैसूर 1799, मैसूर 1799, तंजोर, तंजोर भी 1799 में है, तंजोर भी 1799 में है। पहले हैदराबाद, फिर मैसूर, फिर तंजोर। अवध इंपॉर्टेंट है 1801 में, अवध 1801 में, अवध कब? 1801 में, अवध 1801 में। पेशवा भी 1801 में है, पेशवा भी 1801 में है। बरार एवं भोंसले, बरार एवं भोंसले 1803 में, बरार एवं भोंसले 1803 में, सिंधिया 1804 में, सिंधिया 1804 में। एवं अन्य सहायक संधि करने वाले राज्य कौन से हैं? जोधपुर, जयपुर, मच्छेड़ी, बूंदी, भरतपुर। तो बोला गया है कि सहायक संधि करने वाले राज्य थे हैदराबाद कब की थी? हैदराबाद ने 1798 में। मैसूर ने कब की थी? 1799 में। कि 1799 में जो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध है वो खत्म हो जाता है, ठीक है, 1799 में। तो इसके साथ ही सहायक संधि कर ली जाती है मैसूर के द्वारा 1799 में। 1799 में मैसूर के द्वारा, हैदराबाद के द्वारा 1798, मैसूर के द्वारा 1799। फिर तंजोर भी 1799 में, तंजोर 1799 में। उसके बाद अवध इंपॉर्टेंट है 1801 में, अवध 1801 में, अवध कब? 1801 में। पेशवा भी 1801 में, बरार एवं भोसले 1803 में, सिंधिया 1804 में, सिंधिया 1804 में। थोड़ा सा टाइम पीरियड इनका ध्यान रखिएगा ताकि कभी अरेंज करने के लिए भी आ सकता है ये। तो सिंधिया 1804 में, सिंधिया 1804 में। और अन्य सहायक संधि करने वाले राज्य थे जोधपुर, जयपुर, मच्छेड़ी, बूंदी और भरतपुर। अन्य कौन कौन से राज्य थे? जोधपुर, जयपुर, जोधपुर, जयपुर और मच्छेड़ी, बूंदी और भरतपुर। लॉर्ड वेल्जली के समय में क्या हुआ था? टीपू सुल्तान आंग्ल, चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में मारा गया था, है ना। इसके बाद 1799 में तभी इन्होंने सहायक संधि स्वीकार कर ली, ठीक है। तो लॉर्ड वेल्जली के टाइम में टीपू सुल्तान चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में 1799 में मारा गया। लॉर्ड वेल्जली ने कलकत्ता में नागरिक सेवा में भर्ती किए गए युवकों को प्रशिक्षित करने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की। तो जो लॉर्ड वेल्जली थे इन्होंने कलकत्ता में नागरिक सेवा में जो भर्ती किए गए युवक थे उनको ट्रेनिंग देने के लिए, प्रशिक्षित करने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। 1800 ईस्वी में की गई थी ये, 1800 ईस्वी में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना। तो किसके द्वारा? लॉर्ड वेल्जली के द्वारा। इनके समय में क्या हुआ था कि नागरिक सेवा में भर्ती किए गए युवकों को प्रशिक्षित प्रशिक्षित करने के लिए, ट्रेनिंग देने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई थी। कहाँ पर? कलकत्ता में 1800 ईस्वी में। कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके समय में की गई थी? लॉर्ड वेल्जली के समय में, क्योंकि जो ये कलकत्ता में स्थापित किया गया फोर्ट विलियम कॉलेज 1800 ईस्वी में स्थापित किया गया था। फोर्ट विलियम कॉलेज कब स्थापित किया गया था? 1800 ईस्वी में, ठीक है, कलकत्ता में। तो 1800 ईस्वी में मतलब ये लॉर्ड वेल्जली के टाइम पीरियड के बीच में आता है, 1798 से 1805, 1798 से 1805 के बीच में आया ना फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 1800 ईस्वी में। तो जो लॉर्ड वेलेजली थे ये खुद को क्या कहते थे? स्वयं को बंगाल का शेर कहते थे। स्वयं को बंगाल का शेर कौन कहता था? लॉर्ड वेल्जली। लॉर्ड वेल्जली स्वयं को बंगाल का शेर कहा करता था। लॉर्ड वेल्जली स्वयं को बंगाल का शेर कहा जाता था। लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में जैसे हमने पढ़ा था कि 1805 में दूसरा कार्यकाल शुरू हुआ, परंतु शीघ्र ही इनकी मृत्यु हो गई। 1805 तक रहा है ना लॉर्ड वेल्जली। उसके बाद हालांकि लॉर्ड कॉर्नवालिस का दूसरा कार्यकाल शुरू होना था, लेकिन उनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। 1786 से 1793 तक जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस रहते हैं, ठीक है। फिर 93 से 98 तक सर जॉन शोर आ जाते हैं।
93 से 98 तक। फिर वेल्जली आते हैं 1798 से 1805 तक। फिर दोबारा से कार्नवालिस का टाइम पीरियड शुरू होना था 1805 से, लेकिन उनकी मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट जो गवर्नर जनरल है वो है सर जॉर्ज बार्लो। तो सर जॉर्ज बार्लो के बारे में बताया गया है कि उनका टाइम पीरियड 1805 से 1807 था। सर जॉर्ज बार्लो 1805 से 7, 1805 से 7 तक टाइम पीरियड था, ठीक है। वेल्जली के बाद 1805 में ऐसे कार्नवालिस बनते हैं, लेकिन उनकी मृत्यु जाती है 1805 में। फिर कौन बनते हैं? सर जॉर्ज बार्लो 1805 से 7, दो साल के लिए 1805 से 1807 तक sir George Barlow, sir George Barlow 1807 से 1805 तक गवर्नर जनरल रहते हैं। तो वेलोर में सिपाही विद्रोह इनके कार्य की, कार्यकाल की, जो इनके काल की महत्वपूर्ण घटना थी। तो 1805 से 7 तक सर जॉर्ज बार्लो जब क्या थे, गवर्नर जनरल थे, तो उनके टाइम में क्या होता है, वेल्लोर में सिपाही विद्रोह होता है। वेल्लोर में सिपाही विद्रोह होता है। तो वेल्लोर में सिपाही विद्रोह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? ये हुआ था सर जॉर्ज बार्लो के टाइम में। सर जॉर्ज बार्लो 1805 से 1807, सर जॉर्ज बार्लो 1805 से 1807 तक जब गवर्नर जनरल थे, सर जॉर्ज बार्लो जब 1805 से 1807 तक गवर्नर जनरल थे, तो उनके टाइम में क्या हुआ था, वेल्लोर में सिपाही विद्रोह हुआ था। वेल्लोर में सिपाही विद्रोह हुआ था किसके टाइम में? सर जॉर्ज बार्लो के टाइम में। सर जॉर्ज बार्लो के टाइम में वेल्लोर में सिपाही विद्रोह हुआ था। इसके बाद बोला गया है कि लॉर्ड मिंटो प्रथम, लॉर्ड मिंटो प्रथम जब 1807 से 13 में बनते हैं ये, इस टाइम पीरियड के लिए गवर्नर जनरल लॉर्ड मिंटो प्रथम 1807 से 1813, लॉर्ड मिंटो प्रथम 1807 से 1813। लॉर्ड मिंटो प्रथम जो है वो कब बनते हैं? 1807 से 1813। और जब 1909 का जो एक्ट आएगा, मॉर्ले मिंटो एक्ट 1909 में जब आएगा ना, तो वहाँ पर मिंटो सेकंड होंगे, लॉर्ड मिंटो सेकंड होंगे। तो आप थोड़ा सा यहाँ से आइडिया रख सकते हो। देखो ये 1807 के आसपास है और वो 1907 के आसपास है। जो लॉर्ड मिंटो सेकंड बनेंगे ना, वो भी मतलब उन्नीस सौ इसी के सौ एक साल बाद बोल सकते हो आप इसको कि सौ साल के आसपास जो है लॉर्ड मिंटो ही बने हैं, पर वो लॉर्ड मिंटो सेकंड है, जिनके टाइम में जो है 1909 में क्या आ जाएगा, मार्ले मिंटो एक्ट आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद हम वापस आते हैं अपनी बात पर कि जो लॉर्ड मिंटो प्रथम थे, इनका टाइम पीरियड क्या है, 1807 से 1813। लॉर्ड मिंटो प्रथम का जो काल है कब है, 1807 से 1813 है। लॉर्ड मिंटो प्रथम 1807 से 1813। इसके काल में रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच में 25 अप्रैल 1809 को अमृतसर की संधि हुई थी। तो लॉर्ड मिंटो प्रथम के टाइम में एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हुई है, कि 25 अप्रैल 1809 को, 25 अप्रैल 1809 को, 25 अप्रैल 1809 को क्या हुआ है? अमृतसर की संधि हुई है। किसमें? रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच। तो लॉर्ड मिंटो प्रथम 1807 से 1813 तक रहे हैं गवर्नर जनरल। लॉर्ड मिंटो प्रथम कब से कब तक? 1807 से 1813 तक गवर्नर जनरल रहे हैं। इनके टाइम में इंपॉर्टेंट क्या हुआ कि 25 अप्रैल 1809 को, 25 अप्रैल 1809 को महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच में कौन सी अमृतसर की संधि हुई है? अमृतसर की संधि हुई है। अमृतसर की संधि हुई है किसके बीच में? रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच। रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच 25 अप्रैल 1809 को अमृतसर की संधि हुई। किसके टाइम में? लॉर्ड मिंटो प्रथम के काल में, जो कि लॉर्ड मिंटो प्रथम 1807 से 1813 तक इनका काल था, उसमें अमृतसर की प्रथम संधि होती है 25 अप्रैल 1809 को महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच। 25 अप्रैल 1809 को अमृतसर की संधि महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच। फिर बोला गया है इसी के समय चार्टर एक्ट 1813 पास हुआ। तो लॉर्ड मिंटो प्रथम के समय में ही चार्टर एक्ट 1813 पास हुआ। चार्टर एक्ट 1813 किसके समय में पास हुआ है? लॉर्ड मिंटो प्रथम के समय। चार्टर एक्ट जो है 1813 का वो पास हुआ है लॉर्ड मिंटो प्रथम के समय। नेक्स्ट देखते हैं लॉर्ड हेस्टिंग्स। तो ये वॉरेन हेस्टिंग नहीं है, कंफ्यूज मत होना उस नाम और इसमें, ये खाली लॉर्ड हेस्टिंग इनका नाम है। ये 1813 से 1823 तक रहे हैं। 1813 से 1823 तक, पूरे 10 साल बोल सकते हो। 1813 से 23 तक कौन रहे हैं? लॉर्ड हेस्टिंग्स। 1813 से 1823 तक टाइम पीरियड था किसका? लॉर्ड हेस्टिंग का। तो 1813 से 1823 के बीच में जो भी इंपॉर्टेंट घटनाएं हुईंगी वो लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम पीरियड की 1813 से 1823 के बीच। तो इसी के समय में आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ। तो लॉर्ड हेस्टिंग के समय में क्या हुआ? आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ 1814 से 16 के बीच में। आंग्ल नेपाल युद्ध 1814 से 16 के बीच में हुआ लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम में। तो आंग्ल नेपाल युद्ध किस गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड में हुआ था? लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम में 1814 से 1816 के बीच। आंग्ल नेपाल युद्ध लॉर्ड हेस्टिंग के समय में हुआ 1814 से 1816 के बीच। इसमें नेपाल के अमर सिंह थापा को आत्मसमर्पण करना पड़ा। इसमें जो नेपाल के अमर सिंह थापा थे उनको आत्मसमर्पण करना पड़ा था। और मार्च 1816 में अंग्रेजों एवं गोरखों के बीच संगोली की संधि के द्वारा आंग्ल नेपाल युद्ध का अंत हुआ। और मार्च 1816 में जो संगोली की संधि होती है अंग्रेजों और सिखों के बीच, उससे आंग्ल नेपाल युद्ध का अंत होता है। संगोली की संधि से जो मार्च 1816 में होती है उससे आंग्ल नेपाल युद्ध का अंत होता है। और आंग्ल नेपाल युद्ध 1814 से 16 किसके समय में हुआ था? ये वॉरेन हेस्टिंग के समय में। वॉरेन हेस्टिंग का टाइम पीरियड क्या है? 1813 से 1823।
फिर लॉर्ड हेस्टिंग के समय में पिंडारियों का दमन किया गया। इंपॉर्टेंट है कि पिंडारियों का दमन, पिंडारियों का दमन किस गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड में हुआ है? तो ये लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम पीरियड में हुआ है। लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम पीरियड में पिंडारियों का दमन किया गया। पिंडारियों के प्रमुख नेताओं में वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां थे। तो पिंडारियों के प्रमुख नेता कौन थे? वासिल मोहम्मद। पिंडारियों के प्रमुख नेता थे वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां। पिंडारियों के प्रमुख नेता थे वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां। वॉरेन हेस्टिंग के समय में, सॉरी लॉर्ड हेस्टिंग के समय में, वॉरेन हेस्टिंग नहीं, वॉरेन हेस्टिंग नहीं है ये, ये खाली हेस्टिंग है, ठीक है। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में पिंडारियों का दमन हुआ है और पिंडारियों के प्रमुख नेता कौन है? वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां। तो पिंडारियों के प्रमुख नेता हैं वासिल मोहम्मद, वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां। वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां। वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां, ठीक है। तो पिंडारियों के प्रमुख नेता थे वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां। और लॉर्ड हेस्टिंग के समय में, लॉर्ड हेस्टिंग के समय में क्या होता है? पिंडारियों का दमन किया जाता है। इसने मराठों की शक्ति को अंतिम रूप से नष्ट कर दिया था। लॉर्ड हेस्टिंग ने क्या किया? लॉर्ड हेस्टिंग ने मराठों की शक्ति को अंतिम रूप से नष्ट कर दिया। लॉर्ड हेस्टिंग ने मराठों की शक्ति को क्या किया था? अंतिम रूप से नष्ट कर दिया था। तो मराठों की शक्ति को अंतिम रूप से नष्ट करने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को जाता है? वो था लॉर्ड हेस्टिंग। लॉर्ड हेस्टिंग को मराठों की शक्ति को अंतिम रूप से नष्ट करने का श्रेय जाता है। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में एक और चीज़ हुई है कि प्रेस पर लगने वाले प्रतिबंध को समाप्त कर दिया गया था और प्रेस के मार्गदर्शन के लिए नियम बनाए गए। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में प्रेस पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर दिया गया था और प्रेस के मार्गदर्शन के लिए नियम बनाए गए। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में प्रेस पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर प्रेस के मार्गदर्शन के लिए नियम बनाए गए। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में 1822 में टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम लागू किया गया। इंपॉर्टेंट है कि 1822 में 1822 में लॉर्ड हेस्टिंग के समय में जो टेनेंसी एक्ट है, टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम लागू किया गया। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में 1822 में 1822 में टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी जो अधिनियम है लागू किया गया। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में 1822 की बात है कि 1822 में क्या किया गया था? लॉर्ड हेस्टिंग के समय में टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम लागू किया गया था। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में 1822 में टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम लागू किया गया था। उसके बाद है लॉर्ड एमहर्स्ट। तो लॉर्ड एमहर्स्ट के बारे में देखते हैं। लॉर्ड एमहर्स्ट 1823 से 1828 तक गवर्नर जनरल रहे हैं। लॉर्ड एमहर्स्ट 1823 से 1828 तक गवर्नर जनरल रहे हैं। कौन? लॉर्ड एमहर्स्ट। लॉर्ड एमहर्स्ट 1823 से 1828 तक गवर्नर जनरल रहे हैं।
कौन? लॉर्ड एमहर्स्ट। कब से कब तक? 1823 से 1828 तक। 1813 से 1823 तक कौन रहे? 1813 से 1823 तक रहे थे लॉर्ड हेस्टिंग्स। लॉर्ड हेस्टिंग्स रहे थे 1813 से 1823 तक। उसके बाद लॉर्ड एमहर्स्ट 1823 से 1828 तक। ठीक है, बोला गया है इसके समय में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था। तो लॉर्ड जो एमहर्स्ट होते हैं इनके समय में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ 1824 से 26 के बीच। लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ 1824 से 26 में जो लड़ा गया था। लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में 1824 से 26 के बीच में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ। लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में कब? 1824 से 1826 के बीच। लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में 1824 से 26 तक कौन सा युद्ध हुआ था? आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध कब से कब तक लड़ा गया था? 1824 से 1826 तक। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध कब से कब तक लड़ा गया? 1824 से 1826 के बीच लड़ा गया था। और इसको किसके टाइम पीरियड में लड़ा गया था? लॉर्ड एमहर्स्ट के टाइम पीरियड में। लॉर्ड एमहर्स्ट का टाइम पीरियड क्या था? 1823 से 1828। उसके बाद है 1826 में बर्मा और अंग्रेजों के बीच यांडूब की संधि हुई थी। जो ये प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध था 1824 से 26 का, तो 26 में एंड हो जाता है। तो 26 में क्या होता है, जो अंग्रेज और बर्मा है या बर्मा और अंग्रेजों के बीच कौन सी संधि होती है? यांडूब की संधि। मतलब प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1826 में खत्म होता है किससे? यांडूब की संधि से। यांडूब की, यांडबू की संधि से, यांडबू की संधि से। 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह भी, जो बैरकपुर में सैन्य विद्रोह हुआ था 1824 में लॉर्ड एमहर्स्ट के टाइम में हुआ था। ठीक है, लॉर्ड एमहर्स्ट के टाइम में जो है 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था। 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह लॉर्ड एमहर्स्ट के टाइम हुआ था। 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह किसके काल में हुआ था? लॉर्ड एमहर्स्ट के काल में। लॉर्ड एमहर्स्ट के काल में 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था। 1824 में बैरकपुर के आ, में सैन्य विद्रोह हुआ था। जो 1824 में बैरकपुर का जो सैन्य विद्रोह था वो लॉर्ड एमहर्स्ट के काल में हुआ था। 1824 में, 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह, बैरकपुर का सैन्य विद्रोह 1824 में लॉर्ड एमहर्स्ट के काल में हुआ। लॉर्ड एमहर्स्ट का काल कब से कब तक है? 1823 से 1828 तक। और इसी में 1824 में क्या हुआ, जो है बैरकपुर का सैन्य विद्रोह होता है। और 1824 से 26 के बीच में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध होता है, जो कि 1826 में यांडबू की संधि से समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट जो गवर्नर जनरल हैं वो हैं Lord William Bentinck. Lord William Bentinck. तो लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में देखते हैं। इनका कार्यकाल था 1828 से 1835 ईस्वी। लॉर्ड विलियम बेंटिक का कार्यकाल कब से कब तक है? 1828 से 1835।
1828 से 1835 किसका काल है? लॉर्ड विलियम बेंटिक का। लॉर्ड विलियम बेंटिक का कार्यकाल है 1828 से 1835। तो 1803 में यह मद्रास का गवर्नर था। तो विलियम बेंटिक जो थे वो 1803 में मद्रास के गवर्नर थे। 1803 में मद्रास के गवर्नर थे। इसी के समय में 1806 में माथे पर जातीय चिन्ह न लगाने तथा कानों में बालियां न पहनने देने पर वेल्लोर में सैनिकों ने विद्रोह किया था। तो 1803 में जब ये मद्रास के गवर्नर थे, 1803 में क्या थे, ये मद्रास के गवर्नर थे 1803 में। और जब ये मद्रास के गवर्नर थे उस समय क्या हुआ, 1806 में एक विद्रोह हुआ था वेल्लोर में, सैनिक विद्रोह, ठीक है। जैसे मद्रास में गवर्नर थे और मद्रास में ही जो वेल्लोर स्थान था वहाँ पर एक सैनिक विद्रोह हुआ था 1806 में। किस लिए हुआ था कि माथे पर जाति, जो माथे पर जातीय चिन्ह लगाते थे और कानों में बालियां जो पहनते थे उसको पहनने से इन्होंने मना कर दिया था। मतलब यानी इन्होंने बोला था कि आप लोग ये नहीं पहन सकते, ना ही आप माथे पर जाति चिन्ह लगा सकते हो, ना ही कानों में आप बालियां पहन सकते हो। तो इन दोनों चीज़ों को मना करने की वजह से, ठीक है, 1806 में वेल्लोर में सैनिकों के द्वारा विद्रोह किया जाता है। और उस समय मद्रास का गवर्नर कौन था? विलियम बेंटिक था 1803 ईस्वी में, ठीक है, 1803 ईस्वी में तो मद्रास का गवर्नर था ये विलियम बेंटिक। 1833 में चार्टर एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो जैसे आप देख सकते हो कि जो विलियम बेंटिक है 1828 से 1835 तक रहते हैं, 1828 से 1835 तक रहते हैं। तो इसी बीच 1833 में क्या होता है, चार्टर एक्ट आ जाता है, जिसके द्वारा जो बंगाल के गवर्नर जनरल हैं उनको अब भारत का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। इस प्रकार जो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन बनता है, लॉर्ड विलियम बेंटिक। राजा राममोहन रॉय के सहयोग से बेंटिक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त कर दिया था। तो राजा राममोहन रॉय के सहयोग से अठारह सौ उनतीस में ये लोग क्या करते हैं, विलियम बेंटिक और राजा राममोहन रॉय मिलकर सती प्रथा को समाप्त करने के लिए अठारह सौ उनतीस में एक्ट लाते हैं। बेंटिक ने इस प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर अठारह सौ उनतीस में धारा सत्रह के द्वारा विधवाओं के सती होने को अवैध घोषित कर दिया था। तो विलियम बेंटिक के द्वारा क्या लाया जाता है, राजा राम मोहन रॉय के प्रयासों से और विलियम बेंटिक के सहयोग से क्या होता है, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त करने के लिए बहुत बड़ा कदम उठाया जाता है। और उसी के तहत कानून बनाकर अठारह सौ उनतीस में जो कानून बनाया गया था उसके धारा सेवनटीन के द्वारा क्या किया जाता है कि विधवाओं के सती होने पर को अवैध घोष कर, घोषित कर दिया जाता है और रोक लगा दी जाती है इस पर। नोट क्या है इसमें, इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो हैं कि अकबर और मराठा पेशवाओं ने भी सती प्रथा पर रोक लगाने का प्रयास किया था, ठीक है। राजा राम मोहन रॉय से पहले की अगर हम बात करें, विलियम बेंटिक से पहले की बात करें, तो जो अकबर थे और मराठा जो थे, अकबर ने भी और मराठाओं ने भी सती प्रथा को पर रोक लगाने का प्रयास किया था। किसने? अकबर ने भी और मराठाओं ने भी सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। बेंटिक ने कर्नल स्लीमन की सहायता से 1830 में तक क्या किया इन्होंने, ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया। तो बेंटिक ने, लॉर्ड विलियम बेंटिक ने एक और काम क्या किया है कि इन्होंने कर्नल स्लीमन की सहायता से, बेंटिक ने कर्नल स्लीमन की सहायता से क्या किया, 1830 में तक क्या कर दिया इन्होंने, ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था। 1830 तक ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था। ठीक है, 1830 तक ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था किसने, जो लॉर्ड विलियम बेंटिक होता है उन्होंने। किसकी सहायता से, कर्नल स्लीमन की सहायता से। तो 1828 से 1835 तक जैसे इनका कार्यकाल था, 1828 से 1835, उसी बीच 1830 में क्या करते हैं, बेंटिक कर्नल स्लीमन की सहायता से ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था इन्होंने। फिर उसके बाद है सन 1835 में बेंटिक ने कलकत्ता ने कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना की। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा एक और इम्पोर्टेंट कदम क्या उठाया गया, 1835 में, 1835 में बेंटिक ने कलकत्ता में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना की। कलकत्ता मेडिकल कॉलेज बनाया गया किसके द्वारा, लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। की 1835 में इसके टाइम पीरियड में बना था ये, 1835 में तो कलकत्ता में मेडिकल कॉलेज बनाया गया किसके द्वारा, लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। और विलियम बेंटिक के समय में ही मैकाले की अनुशंसा अनुशंसा पर, मतलब इनके कहने पर क्या किया गया, अंग्रेजों को जो अंग्रेजी है उसको शिक्षा का माध्यम बनाया गया। तो मैकाले जो आयोग बनाया गया था उसके तहत मैकाले ने जो अनुशंसा दी थी उसके द्वारा क्या किया गया कि अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया। किसके टाइम में, विलियम बेंटिक के टाइम में ही। विलियम बेंटिक के टाइम में क्या हुआ कि मैकाले की अनुशंसा पर जो अंग्रेजी है उसको शिक्षा का माध्यम बनाया गया। मैकाले द्वारा कानून का वर्गीकरण भी किया गया। मैकाले ने क्या किया था और कानून का वर्गीकरण भी किया था और साथ ही मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया और मैकाले द्वारा कानून का वर्गीकरण किया गया। बेंटिक ने 1831 में मैसूर, 1834 में कुर्ग और मध्य कचेर को हड़प लिया, हड़प लिया था। तो बेंटिक ने क्या किया, 1831 में मैसूर को और 1834 में कुर्ग और मध्य कचेर को हड़प लिया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने 1831 में मैसूर को और 1834 में कुर्ग और मध्य कचेर को हड़प लिया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने 1831 में मैसूर को, 1834 में कुर्ग और मध्य कचेर को हड़प लिया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कब, 1831 में मैसूर को तथा 1834 में कुर्ग तथा मध्य कचेर को हड़प लिया था। इसने भारतीयों को उत्तरदायी पदों पर नियुक्त किया। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने एक और चीज़ क्या की कि भारतीयों को उत्तरदायी पदों पर नियुक्त किया, जहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी उन पदों पर नियुक्त किया भारतीयों को। इसने शिशु बालिका की हत्या पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने एक और काम क्या किया था कि जो शिशु बालिका की हत्या है उस पर प्रतिबंध भी लगाया था। शिशु बालिका की हत्या पर प्रतिबंध लगाया था किसने, लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा शिशु बालिका की हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा शिशु बालिका हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया था।
इसके बाद देखते हैं हम चार्ल्स मेटकॉफ के बारे में। तो चार्ल्स मेटकॉफ के बारे में दिया गया है कि जो चार्ल्स मेटकॉफ थे ये 1835-36 में गवर्नर जनरल रहते हैं इंडिया के, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो जो चार्ल्स मेटकॉफ हैं ये 1835 से 1836 में गवर्नर जनरल बनते हैं इंडिया के। इनके द्वारा क्या किया गया था कि एक वर्ष का इनका कार्यकाल था, उस पर इन्होंने क्या किया, प्रेस से नियंत्रण हटा दिया। अपने, इन्होंने अपने एक वर्ष के कार्यकाल में प्रेस का जो नियंत्रण था, प्रेस पर जो नियंत्रण था उसको हटाया और इसीलिए इनको भारतीयों जैसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है, मुक्तिदाता कहा जाता है भारतीय प्रेस का। किसको? चार्ल्स मेटकॉफ को। 1835-36 में इनका कार्यकाल था। चार्ल्स मेटकॉफ का कार्यकाल क्या था? 1835-36 का। 1835 से 36 तक चार्ल्स मेटकॉफ का कार्यकाल था और इन्होंने जो था भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता इन्हें कहा जाता है क्योंकि इन्होंने प्रेस से नियंत्रण हटाया था। नेक्स्ट जो गवर्नर जनरल हैं भारत के वो हैं लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 42। लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 42। लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 42 तक जो है लॉर्ड ऑकलैंड भारत के गवर्नर जनरल रहते हैं। लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 42। तो लॉर्ड ऑकलैंड के समय में क्या हुआ था, एक इंपॉर्टेंट घटना क्या हुई थी लॉर्ड ऑकलैंड के समय में कि प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था 1839-42 के बीच में। ठीक है, लॉर्ड ऑकलैंड का टाइम पीरियड कब से कब तक था? 1836 से 42 तक। लॉर्ड ऑकलैंड का टाइम पीरियड था 1836 से 42 तक। 1836 से 42 तक लॉर्ड ऑकलैंड का टाइम पीरियड था। और लॉर्ड ऑकलैंड के समय में क्या हुआ था, प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था 1839 से 42 के बीच में। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था 1839 से 1842 के बीच में। 1839 से 1842 तक लॉर्ड ऑकलैंड के समय में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध होता है। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध का टाइम पीरियड है अठारह सौ उनतालीस, 1839 से 1842 तक, और ये ऑकलैंड के समय में होता है। 1839 में इसने कलकत्ता में दिल्ली तक ग्रांड ट्रंक रोड का जो है उसकी मरम्मत करवाई थी। तो लॉर्ड ऑकलैंड ने क्या किया था, 1839 में कलकत्ता से दिल्ली तक जो, अ, जीटी रोड था, ग्रांड ट्रंक रोड था, उसकी मरम्मत कराई थी किसने, लॉर्ड ऑकलैंड ने।